नमस्कार मित्रों, सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे यूपी मुफ्त लैपटॉप योजना फॉर्म 2021 की। फॉर्म का प्रारूप आप देख सकते हैं, ऑफलाइन भरे जाएंगे फॉर्म, किसे मिलेगा लैपटॉप, समझें पूरे आदेश को। तो इस पूरे आदेश को हम समझेंगे, तीन पेज का ये आदेश है और आप प्रोफार्मा यानी जो प्रारूप है आपको स्क्रीन पर ही नज़र आ रहा होगा, साइड में हमारे थंबनेल में ही लगा हुआ है। तो आइए पूरी चीज़ों को समझते हैं, एक एक लैपटॉप टैबलेट डिस्ट्रीब्यूशन जो हमारा स्टूडेंट डाटा फॉर्मेट है उसके बारे में पूरी चीज़ों को यहाँ समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, ये एक आदेश है, उत्तर प्रदेश मुफ्त लैपटॉप योजना 2021, स्टूडेंट डाटा फॉर्मेट है, लैपटॉप टैबलेट डिस्ट्रीब्यूशन। इसमें कौन-कौन भर सकता है तो इसका पूरा फॉर्मेट आप यहाँ पर देख सकते हैं। आईटीआई जिन्होंने कर, कर रहे हैं और जो पॉलिटेक्निक कर रहे हैं वो, यूजी यानी अंडर ग्रेजुएट यानी स्नातक, जो पोस्ट ग्रेजुएशन यानी पीजी जो कर रहे हैं, बीएड कर रहे हैं, बीटीसी कर रहे हैं, यूपी बोर्ड या सीबीएसई बोर्ड क्लासेस में हाई स्कूल या इंटर में हैं, वो सभी लोग, ये सभी लोग वही लोग हैं जो सत्र 21 और 22 में पढ़ रहे हैं, यानी जो पढ़ चुके हैं वो नहीं, जो पढ़ रहे हैं रनिंग में हैं, इन किसी क्लासेस में जो ऊपर हमने बॉक्सेस में बंद कर दी हैं वो इस समय किसी न किसी क्लास में पढ़ रहे हैं, उन्हें ये लैपटॉप और टैबलेट मिलेगा। अब उन्हें ये प्रोफार्मा कहाँ मिलेगा, कैसे वो भरेंगे, क्या करेंगे इसको, तो ये चीज़ है, ये आपको अपने जो है कॉलेज से मिलेगा जहाँ पढ़ रहे हैं, उन्हीं लोगों को इस फॉर्म को भरवा कर आपसे आपके साइन कराकर पूरी डिटेल भरने के बाद आपसे साइन कराएंगे। देखिए यहाँ पर, और आपकी जो योग्यता होगी उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर साइन कर देंगे और वहीं संलग्नक में ये सारी चीज़ें आप लगा देंगे जो आपके पास चीज़ें होंगी। जैसी है, अगर आप हाई स्कूल पास करके फर्स्ट ईयर में गए हैं तो आप हाई स्कूल की मार्कशीट तक लगाएंगे, अगर आप इंटर में पहुंच गए हैं तो हाई स्कूल की लगाएंगे, अगर इंटर पास आउट करके ग्रेजुएशन में चले गए हैं तो हाई स्कूल इंटर दोनों के लगाएंगे, प्रवेश रसीद लगाएंगे जिस एडमिशन आपने जिस पे लिया है, आधार कार्ड लगाएंगे, निवास प्रमाण पत्र लगाएंगे, दो पासपोर्ट साइज की फ़ोटो आपको देनी होगी। ये देखिए, प्रदेश के युवाओं को तकनीकी सशक्तिकरण हेतु टैबलेट स्मार्टफोन वितरण योजना के संबंध में विशेष सचिव व्यावसायिक शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग की अध्यक्षता में आहूत बैठक दो ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को कार्यवत की गई, यानी दो नवंबर को ये बैठक हुई। और इस बैठक में काफ़ी लोग थे, सब अलग-अलग जो है यहाँ पर डिटेल दी गई है। और प्रदेश के युवाओं में तकनीकी सशक्तिकरण के लिए जो है बाकी चीज़ों को यहाँ पर क्लियर किया गया। कार्यवाही नोडल अधिकारी प्रशिक्षण एवं सेवा योजना योजन उत्तर प्रदेश कौशल विकास मिशन की तरफ से, और उन्होंने कहा कि जो ये डाटा है पूरा का पूरा, उसे भरने के बाद उसे आप भरेंगे, पूरा का पूरा डाटा भरा जाएगा।
फिर उस डाटा के बारे में इन्होंने बताया कि उक्त डाटा तैयार कर, देखिए यहाँ पर जो मेंशन किया गया है, उक्त डाटा तैयार कर संस्थानों के नोडल प्रधानाचार्यों यानी जो प्रधानाचार्य हैं उनकी लॉगिन आईडी उपलब्ध कराई गई है उन्हें, एवं पासवर्ड जनरेट कर उपलब्ध कराते हुए सूची का सत्यापन कराकर संयुक्त निदेशक के माध्यम से निदेशालय प्रशिक्षण एवं सेवा योजन उत्तर प्रदेश कौशल विकास मिशन को उपलब्ध कराया जाएगा। यानी डायरेक्ट स्टूडेंट इसे नहीं भेज सकता, उसे अपने कॉलेज में संपर्क करना है जहां वो पढ़ रहा है, यानी जो हमने उक्त ऊपर बताए हैं, चाहे वो बीए, बीएससी, बीकॉम, आप जो भी कोर्सेस कर रहे हैं, बस पढ़ रहे हो सत्र 2021 और 22 में, उनके लिए है वो अपने कॉलेज में कांटेक्ट करें, वही ये फॉर्म आपसे भराएंगे, वहाँ डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे और सारी ऑनलाइन प्रक्रिया वो कॉलेज खुद करेगा। तो ये चीज़ है, उन्होंने कहा कि करके और सेवन के कौशल पर ईमेल यानी यूपी डेस्को की ईमेल पर उसे जो है उपलब्ध कराया जा सके। और ये कहा गया है कि पूरी की पूरी डिटेल जो है कराई जाए, हो सकता है इसकी डेट भी बढ़े। बाकी इन्होंने आठ ग्यारह तक के यहाँ पर उपलब्ध कराने की बात कही है, बाकी चीज़ें हो सकता है आगे भी बढ़ें, क्योंकि ये आदेश तीन नवंबर का यहाँ जिक्र हो रहा है। अब ये आदेश में क्या चीज़ें हैं, कैसी हैं, ये सब चीज़ें आने वाले टाइम में पता चल पाएंगी, सत्यता के बारे में भी, क्योंकि इस पे कहीं ऐसा मोहर या सिग्नेचर्स ये उस तरीके से नहीं प्राप्त हो पाया है। तो फ़िलहाल आप इसे चीज़ों को समझते हुए अपने ले जाइए इसको और अपने इस सत्यता की जांच आप खुद अपने विद्यालय में, इंस्टीट्यूट में कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों की है कि क्या-क्या चीज़ें कहाँ पर कैसे होंगी, बाकी चीज़ों को आप समझिए। इसको जब आप ले जाएंगे तो आपका इंस्टीट्यूट बताएगा कि किस चीज़ें उन्होंने कितने फॉर्म भरे हैं। और एक चीज़ आप देख सकते हैं कि जो इंस्टीट्यूट आपका है वहाँ संपर्क करेंगे तो वहाँ से क्लियर हो जाएगा कि आपका नाम उन्होंने भेजा है कि नहीं भेजा है, कि लास्ट डेट ओवर हो गई, वो आपका फॉर्म ही फिलअप नहीं कर पाए। तो इन सभी चीज़ों के बारे में क्लियर कट आपका विद्यालय ही बता पाएगा। तो उम्मीद करते हैं आप सारी चीज़ों को समझ गए होंगे। आपको ऑनलाइन डाटा कहीं नहीं मिलेगा, ऑनलाइन डाटा आप कहीं नहीं फिलअप कर पाएंगे, ये आपका कॉलेज ही इसे फिलअप करेगा। और कॉलेज ने कितने लोगों को नाम भेजा है उतने ही लोगों को ये टैबलेट और लैपटॉप मिलेगा, ये वही लोग बता सकते हैं। तो आप अपने अपने कॉलेज में संपर्क करिए। तो मिलते हैं अगली इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।